आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hi friends, तो यहाँ क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, यहाँ क्वेश्चन में आपका दिया हुआ है a gas collected by the upward displacement of air but can not be collected either downward और upward displacement of water, identify the probable characteristic of the gas. ठीक है, तो यहाँ पे आप समझिएगा इस चीज को ध्यान से, यहाँ देखिए, यहाँ समझिएगा। तो देखिए यहाँ पे आपका क्या लिखा हुआ है, यहाँ लिखा हुआ है कि गैस को आप नहीं कलेक्ट कर सकते आइदर डाउनवर्ड और अपवर्ड डिस्प्लेसमेंट ऑफ वाटर। अब यहाँ पे आप समझिएगा इस चीज को ध्यान से, यहाँ देखिए, यहाँ समझिएगा। तो इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ से हम गैस का क्या, कौन सा कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी पे कमेंट कर सकते हैं, यहाँ समझिएगा। तो यहाँ से हम क्या बोल सकते हैं कि आपका जो गैस जो है वो आपका क्या है, हाईली सॉल्युबल है वाटर में, हाईली क्या है, सॉल्युबल है वाटर में। इसी वजह से तो हम ना तो अपवर्ड ना तो डाउनवर्ड किसी भी तरह से डिस्प्लेसमेंट ऑफ वाटर करके हम गैस को नहीं आपका उसको हम लोग डिफरेंस कलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, रीजन क्या है, क्योंकि गैस आपका सॉल्युबल हो जा रहा है वाटर में। ठीक है, तो यहाँ पे लिख रहे हैं, इस चीज को लिख रहे हैं, इसी कारण कैन नॉट बी, यही आपका रीजन है कि हाईली सॉल्युबल वाटर में होने के कारण can not be collected, collected either, either by downward, downward या आप क्या बोल सकते हैं, और अपवर्ड, अपवर्ड डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट। ठीक है, यहां समझिएगा किसका, वाटर का, ऑफ वाटर। ठीक है, यहां समझिएगा। तो ये हो गया, ये पहला एक कैरेक्टरिस्टिक हमने बता दिया। ठीक है, नेक्स्ट इसने क्या लिखा है कि गैस को कैसे कलेक्ट किया गया है, अपवर्ड डिस्प्लेसमेंट ऑफ एयर के द्वारा कलेक्ट किया गया है। ठीक है, तो यहाँ पे आप समझिएगा इस चीज को ध्यान से, यहाँ देखिए, देखिए गैस को आपका कलेक्ट किया गया है, गैस को आपका कलेक्ट किया गया अपवर्ड डिस्प्लेसमेंट से। इसका मतलब क्या हुआ कि गैस जो है वो आपका क्या है, हेवियर है, एयर, एयर के कंपेयर आपका क्या है, हेवियर है। तो गैस जो है ये आपका हेवियर है, हेवियर देन एयर। ठीक है, एयर के कंपेयर गैस आपका हेवियर है। ठीक है, यहाँ समझिएगा। तो होता क्या एक्चुअल में, देखिए होता क्या है कि आप, आप अगर अपवर्ड डिस्प्लेसमेंट करिएगा एयर का, अपवर्ड डिस्प्लेसमेंट, अपवर्ड डिस्प्लेसमेंट करिएगा किसका, एयर का। यहाँ समझिए, देखिए जब आप अपवर्ड डिस्प्लेसमेंट करेंगे एयर का तो क्या होगा एक्चुअल में कि जो लाइटर जो है एयर वो आपके रिमूव हो जाएंगे, लाइटर एयर क्या हो जाएंगे, रिमूव हो जाएंगे। ठीक है, तो आपके पास क्या बच जाएगा, रिमेनिंग क्या रहेगा, जो गैस, जो ये, जो ये आपका रिमेनिंग गैस हो जाएगा जो कि आपका हेवियर है देन एयर। तो आपके पास क्या बच जाएगा, यहाँ पे लिखेंगे left behind, behind with with the gas, ठीक है। ये गैस जिसका हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, ठीक है, इस गैस के साथ ये गैस आपका बच जाएगा जो कि आपका एयर से हेवियर है, हेवियर है देन एयर, ठीक है, यहाँ समझिएगा। तो ये हो गया। तो गैस आपका क्या होता है, हाईली सॉल्युबल होता है वाटर में, इसलिए हम लोग इसको ना तो अपवर्ड ना तो डाउनवर्ड डिस्प्लेसमेंट से सेपरेट कर पाते हैं, मतलब कलेक्ट कर पाते हैं, ठीक है। और यहाँ पे गैस का हमने बता दिया एयर के कंपेयर हेवियर है, तो इसको अपवर्ड डिस्प्लेसमेंट ऑफ एयर से हम लोग कलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अब आप यहाँ ऑप्शन देखिए, यहाँ समझिएगा, यहाँ देखिए, अब हम यहाँ पे देखते हैं आपका क्या क्या ऑप्शन दिया हुआ है। तो देखिए फर्स्ट ऑप्शन में आपका क्या दिया हुआ है, it, it is it's heavier than air and insoluble in water. देखिए एयर के कंपेयर हेवियर तो है लेकिन वाटर में हाईली सॉल्युबल है, तो फर्स्ट ऑप्शन तो आपका गलत हो गया, यहाँ समझिएगा फर्स्ट ऑप्शन आपका गलत। नेक्स्ट देखिए क्या है, it's lighter than air and it's highly soluble in water. Lighter than air नहीं है, हेवियर देन एयर है, ये भी ऑप्शन गलत हो गया। It is heavier than air and it is highly soluble in water, third option आपका करेक्ट हो गया। फोर्थ ऑप्शन क्या है, it is lighter than air and water, गलत। तो आपका करेक्ट ऑप्शन कौन सा है, ऑप्शन थर्ड।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।